हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल tayarikarlo पे। तो आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर जो कि UGC NET का है, JRFS 2013 का। तो दोस्तों, इससे पहले हमने जो प्रैक्टिस सेट देखे थे 24 मार्च, 25 मार्च, 26 मार्च, 27 मार्च, 28 मार्च, तो उनका ये solved paper है और ये पेपर JRFS 2013 में पूछा गया है। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा, इसमें आपके प्रश्नों का जो आंसर है वह भी है, जिसमें आप अपना परीक्षण स्वयं करते थे, टेस्ट your knowledge वाली जो हमारी सीरीज़ थी, तो आप अपना आंसर भी मिला सकते हैं और कुछ नए प्रश्न भी आपको इसमें मिल जाएंगे। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा और अगर आपने पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
पहला प्रश्न है, आल्हा किस ऋतु में गाए जाते हैं? तो आल्हा वर्षा ऋतु में गाए जाते हैं, ऑप्शन बी। दूसरा प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आविर्भाव किससे माना है? तो आचार्य शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, नाट्य वृत्तियों की संख्या कितनी होती है? तो सही उत्तर है नाट्य वृत्तियों की संख्या 4 होती है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, रस निष्पत्ति के संदर्भ में अनुमितिवाद की स्थापना किसने की है? तो अनुमितिवाद की स्थापना की है शंकुक ने, ऑप्शन सी शंकुक ने। अगला प्रश्न है, साधारणीकरण आलम्बनत्व धर्म का होता है, यह कथन किसका है? तो प्रस्तुत कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। अगला प्रश्न है, रस रल मल्ल छंद नामक ग्रंथ नामक काव्य किसने रचा? तो किसने रचा था? तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन श्रीधर ने, ऑप्शन बी श्रीधर जी ने। अगला प्रश्न है, गोरख भगायो जोग भक्ति भगायो लोग, यह उक्ति किसकी है? तो प्रस्तुत उक्ति है तुलसीदास जी की। अगला प्रश्न है, जयदेव से प्रभावित विद्यापति की कौन सी रचना है? तो जयदेव से प्रभावित विद्यापति जी की निम्न में से कौन
रचना है? तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन ए पदावली। अगला प्रश्न है, उज्ज्वल नीलमणि के रचयिता कौन है? सही उत्तर है रूप गोस्वामी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, आचार्य भरत के अनुसार नाट्य मंच कितने प्रकार के होते हैं? तो आचार्य भरत के अनुसार नाट्य मंच 3 प्रकार के होते हैं, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, मीराबाई की उपासना किस प्रकार की थी? तो मीराबाई जी की उपासना वह थी माधुर्य भाव की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ज्ञानाश्रयी शाखा का कवि नहीं है? तो सही उत्तर है कुंभन दास। बाकी सूरदास, मलूक दास, कबीर दास ये ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं। अगला प्रश्न है, मधुमालती किसके काव्य की नायिका है? किसके काव्य की नायिका है मधुमालती? तो वह है मंझन के। अगला प्रश्न है, भ्रमर गीत प्रसंग की कथा का वर्णन भागवत के किस स्कंद में है? सही उत्तर है दशम स्कंद में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, कर्म जोग पुनि ज्ञान उपासन सबही भ्रम भरमायो, श्री वल्लभ गुरु तत्व सुनायो लीला भेद बतायो। यह काव्य पंक्ति किसकी है? तो निम्न में से यह काव्य पंक्ति किस आचार्य या किस लेखक की है? तो सही उत्तर है सूरदास जी के, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, रामाज्ञा प्रश्नावली किसकी रचना है? तो रामाज्ञा प्रश्नावली तुलसीदास जी की रचना है, ऑप्शन सी तुलसीदास। अगला प्रश्न है, मलिक मोहम्मद जायसी ने आखिरी कलाम में किस बादशाह की प्रशंसा की? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने आखिरी कलाम में किस बादशाह की प्रशंसा की? वह बादशाह है बादशाह बाबर, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सूरदास की रचना में अलंकारों और नायिका भेदों के उदाहरण प्रस्तुत करने वाले कूटपद हैं, कौन से हैं कूटपद? सूरदास की रचना में अलंकार और किस रचना में अलंकारों और नायिका भेदों के उदाहरण प्रस्तुत करने वाले कूटपद हैं? सही उत्तर है साहित्य लहरी में, ऑप्शन सी साहित्य लहरी में। अगला प्रश्न है, रसखान अगला प्रश्न है, रसखान किसके शिष्य थे? तो यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, रसखान गोस्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य थे, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, शब्दार्थो सहितो काव्यम काव्य लक्षण के प्रणेता हैं, निम्न में से कौन है? सही उत्तर है आचार्य भामा, ऑप्शन डी भामा। अगला प्रश्न है, बिहारी लाल बिहारी लाल किस राजा के आश्रित कवि थे? नीचे ऑप्शंस दिया हुआ है, जय सिंह के, ऑप्शन सी जय सिंह के आश्रित कवि थे। अगला प्रश्न है, अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लीन, अधम व्यंजना रस विरस उल्टी कहत नवीन। उक्त उक्ति में अभिधा लक्षणा आदि शब्द शक्तियों का निरूपण किस रीति कवि ने किया हुआ है? किस रीति कवि ने? तो सही उत्तर है आचार्य देव ने, देव ने किया हुआ है, ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है, अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, जियत मरत झुकी झुकी परत जे ही चितवत एक बार। यह दोहा किस पुस्तक में वर्णित है? तो प्रस्तुत दोहा अंग दर्पण में वर्णित है, ऑप्शन पहला यहाँ पे सही है, अंग दर्पण। अगला प्रश्न है, घनानंद किस वैष्णव संप्रदाय के थे? तो घनानंद निम्बार्क संप्रदाय के थे, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, अपनी कहानी को आरंभ ही उन्होंने इस ढंग से किया है जैसे लखनऊ के भांड घोड़ा कुदाते हुए महफिल में आते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यह मत किसके संदर्भ में कहा हुआ है? किसके संदर्भ में? इंशा अल्लाह खां के, ऑप्शन तीसरा, इंशा अल्लाह खां के संदर्भ में कहा हुआ है। अगला प्रश्न है, सखा प्यारे कृष्ण के गुलाम राधा रानी के, यह पंक्ति किस कवि के बारे में है? तो यह पंक्ति है भारतेंदु के बारे में, ऑप्शन दूसरा। अगला प्रश्न है, कृष्णायन किस विधा की रचना है? तो सही उत्तर है कृष्णायन महाकाव्य है, ऑप्शन बी, कृष्णायन एक महाकाव्य है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतेंदु का परवर्ती गद्यकार है? कौन है? Pratap Narayan Mishra, option A. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कालिदास के माघदूत का अनुवादक नहीं है? तो यहाँ पे मोहन राकेश हैं जो कालिदास के माघदूत का अनुवादक नहीं है। इसके अलावा लाला सीताराम, हजारी प्रसाद द्विवेदी और नागार्जुन ये लोग हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक श्रीनिवास दास जी का नहीं है? तो वो नाटक है महाराणा प्रताप, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, भाग्यवती किस प्रकार का उपन्यास है? ऐतिहासिक है, मनोविश्लेषणात्मक है, तिलस्मी है, अयारी या फिर सामाजिक है? तो सही उत्तर है सामाजिक है। भाग्यवती एक सामाजिक उपन्यास है। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली में लिखित प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो खड़ी बोली में लिखित प्रथम महाकाव्य है प्रिय प्रवास, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत भारती का रचना काल क्या है? तो भारत भारती का जो है रचना काल वह है सन 1912 ईस्वी। अगला प्रश्न है, साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्र्यवाद किसका निबंध है? तो सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल जी का, रामचंद्र शुक्ल जी का। अगला प्रश्न है, इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती, क्यों हाहाकार स्वर में वेदना असीम गरजती, इन काव्य पंक्तियों के कवि कौन हैं? तो सही उत्तर है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है, रंग दर्शन के लेखक कौन हैं? तो रंग दर्शन के लेखक हैं नेमीचंद्र जैन। अगला प्रश्न है, हिंदी जाति की अवधारणा के प्रवर्तक कौन हैं? हिंदी जाति अवधारणा के प्रवर्तक रामविलास शर्मा जी हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गांधीवादी साहित्यकार नहीं है। कौन है जो गांधीवादी साहित्यकार नहीं है? उपेंद्र नाथ अश्क। अगला प्रश्न है, कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने प्रधान भेद माने हैं? सही उत्तर है 6। कितने? ऑप्शन सी 6 भेद माने हैं। अगला प्रश्न है, प्रतीकवादी आंदोलन का उदय कहाँ हुआ? प्रतीकवादी आंदोलन का उदय फ्रांस, ऑप्शन बी फ्रांस में हुआ। अगला प्रश्न है, कालक्रमानुसार लल्लू लाल जी की रचनाओं का सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम है ऑप्शन बी प्रेम सागर, ब्रज भाषा व्याकरण, सिंहासन बत्तीसी और लाल चंद्रिका। अगला प्रश्न है, जीवन काल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या होगा? जीवन काल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम है जगन्नाथ दास रत्नाकर, राम नरेश त्रिपाठी, जयशंकर प्रसाद और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जैनेन्द्र कुमार। अगला प्रश्न है, जैनेन्द्र कुमार के निम्नलिखित उपन्यासों का प्रकाशन काल के क्रम से सही अनुक्रम क्या होगा? जैनेन्द्र कुमार के उपन्यासों का प्रकाशन काल के अनुसार सही अनुक्रम है परख, सुनीता, कल्याणी, दशार्क, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, जीवन काल के क्रम से संस्कृत काव्यशास्त्र के निम्नांकित आचार्यों का सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम जो है वह है भरत मुनि, भट्ट लोल्लट, शंकुक, भट्ट नायक, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित आंचलिक उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो आंचलिक उपन्यासों का सही अनुक्रम है देहाती दुनिया, बलचनामा, मैला आंचल, सागर लहरें और मनुष्य। Option D. अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित पत्र पत्रिकाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो सही अनुक्रम है चिट्ठी पत्री, फाइल प्रोफाइल, दो पत्र बच्चन के नाम, प्रसाद के नाम पत्र। Option A. अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित साहित्यकारों का साक्षात्कारों का सही अनुक्रम क्या होगा? सही अनुक्रम है ऑप्शन ए, रत्नाकर से बातचीत, मैं उनसे मिला, अपरोक्ष, बातों बातों में। Option A. अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रिपोर्ताजों का सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम है तूफानों के बीच, वे तो लड़ेंगे, हजारों साल, युद्ध यात्रा, ऋणा जलधन जल। Option B. अगला प्रश्न है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की निम्नलिखित रचनाओं का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? तो प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम है जूही की कली, अनामिका, तुलसीदास, अपरा। Option D. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? तो नीचे ऑप्शन है जिसका सही अनुक्रम है बहती गंगा, कंदील और कुहासे, सोया हुआ जल, सूरज का सातवां घोड़ा। Option A. अगला प्रश्न है, प्रकाशन निम्नलिखित समाचार पत्रों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम है उत्तन मार्तंड, प्रजामित्र, प्रजाहितैषी, आगरा अखबार। Option A. अगला प्रश्न है, कुबेरनाथ के निबंधों का प्रकाशन काल के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम है ऑप्शन सी, रस आखेटक, गंधमादन, निषाद बांसुरी, आगम की नाव। Option C. अगला प्रश्न है, जीवन काल की दृष्टि से निम्नलिखित निबंधकारों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो सही अनुक्रम है महावीर प्रसाद द्विवेदी, बाल मुकुंद गुप्त, सरदार पूर्ण सिंह, रामचंद्र शुक्ल। Option C. अगला प्रश्न है, हरिशंकर परसाई के निबंध संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या है? तो सही उत्तर है पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, ठुठुरता हुआ गणतंत्र, सुनो भाई साधो। Option A. अगला प्रश्न है, निर्मल वर्मा के निम्नलिखित निबंध संकलनों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम है शब्द और स्मृति, कला का जोखिम, शताब्दी के ढलते वर्षों में, आदि, अंत और प्रारंभ। Option C. अगला प्रश्न है, स्थापना दिया हुआ है, स्थापना और असर्शन वाले प्रश्न है, इसमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो सबसे पहले स्थापना ए, रस ही ब्रह्मा है, रस को पाकर पुरुष आनंदित हो जाता है, यह रस सबको आनंदित करता है। रीजन तर्क दिया हुआ है क्योंकि कुण रस की अनुभूति केवल पुरुष को होती है। तो नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसमें से बताना है कि यह कथन सही है या नहीं सही है। तो यहाँ पे ऑप्शन है ये, इसमें आपका स्थापना तो सही है, ऑप्शन ए सही है स्थापना, लेकिन तर्क जो आर है वह गलत है। तो यहाँ पे स्थापना सही है और आर गलत है, मतलब तर्क गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना और असर्शन दिया हुआ है, हिंदी में स्वच्छंदतावाद की अवधारणा इतनी व्यापक है कि वह संपूर्ण छायावादी कविताओं को अपने में समाविष्ट कर लेती है। तर्क है क्योंकि छायावादी कविताओं में केवल रोमानियत की अभिव्यक्ति हुई है। नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसमें सही उत्तर है ऑप्शन डी, जिसमें दोनों गलत हैं, तर्क और स्थापना दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है, स्थापना दिया हुआ है जिसको हम स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, काव्य का सत्य जीवन की परिधि में सौंदर्य के माध्यम द्वारा व्यक्त अखंड सत्य है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? जो स्थापना हो गया। अब तर्क है क्योंकि सौंदर्य कला मात्र का सत्य है। तो बताना है कौन सा स्थापना सही है, तर्क सही है या फिर दोनों सही है। तो यहाँ पे हमारा दोनों सही है, स्थापना भी सही है और तर्क भी सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, क्लासिक साहित्य जीवन की चिरंतन समस्याओं का समाधान है। तर्क दिया हुआ है क्योंकि जीवन की मूल्य व्यवस्था अपरिवर्तनशील होती है। बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो सही ऑप्शन है ए सही है, मतलब स्थापना सही है और तर्क मतलब आर गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, नायक की मानसिक व्यवस्था की अनुकृति नाटक का लक्षण है। रीजन तर्क दिया हुआ है क्योंकि नाटक में नायक के जीवन की कार्यावस्था का प्रदर्शन है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ए और आर दोनों गलत हैं, ऑप्शन बी है, यहाँ पे ए और आर दोनों गलत हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमें बताएं हम किस तरह से आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।